Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे ज्वाइन इंडियन cost guard के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जो जीडी की पोस्ट है आपकी जनरल ड्यूटी की, उसके जो है भर्ती स्टार्ट हो चुकी है और इसका जो है एप्लीकेशन आज के दिन यानी कि गणतंत्र दिवस के दिन पर ही स्टार्ट हो रहा है। 26 जनवरी से ही देख लीजिए। यहाँ पे आपको मैं आपको थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और साथ में ये मैं जो आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन। जी हाँ, तो आप देख सकते हैं टेन प्लस टू एंट्री है, जीरो टू बैच ट्वेंटी ट्वेंटी की। Application will be accepted online from twenty six Jan to second Feb. तो यानी कि आपके पास मात्र पाँच दिन इसमें और दो दिन उसमें, सात दिन यानी सेवन डेज़ का टाइम है दोस्तों। तो अभी से ही जो है फॉर्म को भरना स्टार्ट कर दीजिए, शाम तक या कल तक। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा जो इसमें लोग भाग लेते हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग कम समय में ही जो इसको जल्द से जल्द एप्लीकेशन को भर दीजिए, क्योंकि बाद में वेबसाइट बहुत ही स्लो हो जाती है, काफ़ी दिक्कत आती है तो लोगों को, इसलिए इसमें सात दिन का ही समय दिया जाता है। तो जल्द से जल्द फॉर्म को भरना स्टार्ट कर दीजिए। मैं कुछ बेसिक चीज़ें आपको बता देता हूँ, जैसे कि मैं बताऊँ कि सबसे पहले एज पे मैं स्टार्ट करता हूँ आपको, तो मैं आपको पूरा नोटिफिकेशन पढ़ के नहीं, मेरे पास जो जो टॉपिक है मेन मेन वो बता देता हूँ। चाहे तो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ लेना पूरा अच्छी तरह से, लेकिन जो बेसिक चीज़ें हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं बताना चाहूँगा। सबसे पहले लोगों को ये होती है कि application fee क्या होगा, तो मैं बता दूँ application fee जो है आपको ज़ीरो है। जी हाँ, मतलब कुछ भी पैसा नहीं भरना है, ये फ्री होता है हमेशा। आपको पता, अगर आपने फॉर्म भरा होगा तो application fee आपको कुछ भी नहीं भरना है, यानी ज़ीरो है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हो। जी हाँ बिल्कुल, चाहे ओपन हो, एसटी हो, ओबीसी हो, पीडब्ल्यूडी हो, महिला कैटेगरी, सभी के लिए फ्री है। तो सबसे अच्छी चीज़ तो ये हो गई। अब बात करते हैं एप्लीकेशन स्टार्ट होने की। तो दोस्तों अभी जस्ट मैंने बताया कि 26 जनवरी यानी कि आज के दिन से जो है आपका एग्ज़ाम सॉरी एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है और दो फैब तक, जी हाँ सेकेंड फैब तक जो है आप इसको भर सकते हैं। तो ये था इसका आपका स्टार्ट होने का डे और ये है आपका लास्ट डेट। तो ये दोनों चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट है, ये दोनों चीज़ें आपको लिख के रख लेना है। नंबर तीन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो है एग्ज़ाम। जी हाँ, एग्ज़ाम कब तक होगा? तो एग्ज़ाम जो है आपका ऑलरेडी बताया गया है कि मार्च में होगा। जी हाँ, मार्च में आपका एग्ज़ाम होगा इसका ट्वेंटी ट्वेंटी का। और एडमिट कार्ड, जो आपका एडमिट कार्ड आएगा उसके बारे में भी मैं आपको बता दूं कि एडमिट कार्ड के बारे में, तो एडमिट कार्ड में आपको जो है पंद्रह से बीस फरवरी तक मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह से बीस फरवरी के बीच में आपको जो है इसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही कम समय है, अगर देखा जाए तो एक महीने से भी कम समय, तो आपको अपनी तैयारी में दुगना करना है, अच्छी से तैयारी कीजिए। और नेक्स्ट टॉपिक ये है एज लिमिट। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक है एज लिमिट। एज लिमिट की बात करूँ तो मिनिमम एज, जी हाँ आपकी मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, तो मिनिमम एज जो है आपकी अठारह साल होनी चाहिए, अठारह साल से कम आपका नहीं चलेगा। और मैक्स टू मैक्स, जी हाँ अगर मैक्सिमम की बात करें कि ज़्यादा से ज़्यादा कितना होना चाहिए, तो मैक्स की बात करें तो मैक्सिमम, तो आपकी मैक्सिमम एज जो है बाईस साल होनी चाहिए। और ये जो तारीख है यानी जो ली जाएगी वो देख लीजिए, यहाँ पे देखिए साफ साफ दिया हुआ है नोटिफिकेशन में। जी हाँ, तो अठारह साल बाईस साल, that is between first अगस्त से उन्नीस सौ अट्ठानवे से थर्टी फर्स्ट जुलाई टू 2002 तक। जी हाँ, और ये है आपकी जो है क्राइटेरिया हो गई दोस्तों। अब बात करते हैं नेक्स्ट, और नेक्स्ट है आपके एलिजिबिलिटी यानी कि आपके एजुकेशन के बारे में। तो एजुकेशन के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों तो एजुकेशन से रिलेटेड आपको टेन प्लस टू जो है एग्जाम पास होना चाहिए with fifty percent marks in physics and math subject. तो यानी कि पचास परसेंट मार्क्स आपको चाहिए फिजिक्स और मैथ में। जी हाँ, मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ थोड़ा। फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके मैथमेटिक्स और फिजिक्स में। जी हाँ, मैथ और फिजिक्स ये दो सब्जेक्ट में आपको जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है टेन प्लस टू के लेवल के हिसाब से। आ जाते हैं हाइट के बारे में। तो हाइट के बारे में मैं आपको बता दूं कि वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर जो है हाइट आपकी मिनिमम मानी गई है। जी हाँ, इससे नीचे आपको नहीं एक्सेप्ट किया जा सकता। तो वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर आपकी होनी होनी चाहिए। और अगर फिजिकल डेट में और मैं बताऊं तो आपको रनिंग कराई जाएगी जो हो गया आपका वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। जी हाँ, ये अगर देखा जाए सोलह सौ मीटर में या फिर आप वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर में ले सकते हैं। तो वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर आपको रन करना है ज़ीरो सेवन मिनट में। जी हाँ, तो सेवन मिनट्स में आपको जो है ये रनिंग कंप्लीट करनी होगी। ये आपका फिजिकल जो है स्टैंडर्ड है। और उसके बाद स्क्वाट अप होगा आपका जो होगा ट्वेंटी टाइम्स स्क्वाट अप, और पुशअप होगा आपका। जी हाँ, पुशअप में आपका होगा वो होगा आपका टेन टाइम्स। जी हाँ, दस बार पुशअप करना है, स्क्वाट आपको ट्वेंटी टाइम्स करना है। यह हो गया आपका फिजिकल स्टैंडर्ड। अब बात करते हैं दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की वैकेंसी कितनी है। तो वैकेंसी के बाद मैं बता दूं आपको कि टू सिक्स ज़ीरो, जी हाँ दोस्तों, दो सौ साठ पोस्ट, दो सौ साठ पोस्ट के लिए जो है ये एप्लीकेशन जारी किया गया है। और कहाँ कहाँ इसका एग्जाम सेंटर होगा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं बता दूं एग्जाम सेंटर आपका होगा वाराणसी, जी हाँ वाराणसी, उसके बाद नोएडा, उसके बाद कोलकाता, उसके बाद भोपाल, उसके बाद होगा जोधपुर। तो दोस्तों इसमें आपका जो है अलग अलग जोन्स के लोग जो है भर सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे दिया हुआ है साफ साफ एग्जामिनेशन सेंटर जालंधर, देहरादून, जोधपुर, नोएडा, ये नॉर्थ जोन वाले हैं। तो इसमें देखिए कैंडिडेट जो है यहाँ के Punjab, Himachal Pradesh, Haryana and union territory of Chandigarh, Jammu and Kashmir and Ladakh, ये हो गए। देहरादून में उत्तराखंड वालों का होगा, जोधपुर में Rajasthan, other than NCR districts, Noida में आपका क्या होगा Delhi and NCR region, Haryana NCR district, Faridabad, Gurgaon, Mewat, Rohtak, UP NCR district, Meerut, Ghaziabad, Gautam Buddh Nagar, तो ये हो गया। इसी प्रकार नॉर्थ ईस्ट में वाराणसी में आपका क्या है Guwahati, Pradeep, Haldia, Kolkata, Uttar Pradesh other than NCR district, Mizoram, Nagaland, Tripura, Manipur, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya and Sikkim, Orissa, West Bengal, Bihar and Jharkhand. तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हो गई आपको एग्जाम सेंटर से लेके। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी, सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए बस इतना ही है इसका नोटिफिकेशन। तो मैंने इसका पूरा सार आपको अपनी भाषा में समझा दिया। बट कुछ भी डाउट अगर अभी भी है मन में, कुछ पूछना हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपको उसकी फुल नोटिफिकेशन दे देंगे।
साथ में दोस्तों अगर आपको इससे स्टडी मटेरियल रिलेटेड चाहिए तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। हम अपने सेकंड पार्ट में, जी हाँ दोस्तों ये फर्स्ट पार्ट है, इसके सेकंड पार्ट में हम इसके सिलेबस और इसके एग्जाम पैटर्न्स के बारे में बताएंगे। Thank you so much for watching this video. Video अच्छा लगा हो तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि उनके पास भी अपडेट पहुँच सके। Thank you so much for watching this video.